तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए रात के बचे हुए चावल और कच्चे आलू से बनने वाला एक ऐसा नाश्ता लाई हूँ ना, जिसे देखकर आप खुश हो जाएँगे और जब भी आपके चावल बचेंगे ना तो इस रेसिपी को ज़रूर बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पर बचे हुए चावल ले लिए हैं, ये डेढ़ से दो कटोरी के करीब है बचे हुए चावल। इन चावलों को हम मिक्सर जार में डाल लेंगे, दो से तीन बड़े चम्मच पानी डालकर इसकी बढ़िया सी स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर इस बात का ध्यान देना है, जो पेस्ट हो ना वो स्मूथ हो, यहाँ पर चावल के दाने बिल्कुल भी ना हो, अच्छी तरह से आप इसे मिक्सी कर लीजिएगा। अब हमने इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया और अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी सूजी, जो बिल्कुल महीन वाली सूजी होती है, मैंने वो इस्तेमाल की है और साथ ही मैंने इसमें डाला है एक कटोरी पानी। अब इन दोनों चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। दोस्तों, सूजी डालने से क्या होता है, ये जो नाश्ता हम बना रहे हैं ना, ये बहुत ही अच्छा खस्ता सा बनकर तैयार होता है। साथ ही कई बार ऐसे होता है ना, जो बचे हुए चावल होते हैं उनकी क्वांटिटी कम होती है, तो जब हम इसमें सूजी मिलाते हैं तो इसकी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ जाती है और पूरे परिवार के लिए नाश्ता काफ़ी हो जाता है। तो बस इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया। सूजी डालने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, थोड़ी सी पतली लग रही है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। 10 से 15 मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो मिश्रण है थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है पहले के कंपेयर में, और आपको मिक्स करने से ही पता लगेगा कि ये थोड़ा थिक हो चुका है। पर हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा थिक मिश्रण नहीं चाहिए, इसको थोड़ा सा स्मूथ करेंगे। तो मैं इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। दोस्तों, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ पर इसमें पानी डालने की ज़रूरत हो ही, हो सकता है कि आपके जो चावल की क्वांटिटी हो या जिस तरह से आपने इसको मिश्रण बनाया हो वो सॉफ्ट हो। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, आपको इस तरह का घोल बनाना है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो ना बहुत ज़्यादा पतला हो, एकदम मीडियम तरह का घोल हो। आप देखिएगा, अगर आपको ज़रूरत लगे तभी आप इसमें बाद में पानी डालिएगा। अगर आपको लगे कि आपका मिश्रण स्मूथ है तो फिर आपको पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत के हिसाब से ही आप इसमें पानी ऐड कीजिएगा। ये देखिए, इस तरह का थिक और स्मूथ मिश्रण हमें चाहिए। अब मैंने यहाँ पर चार पाँच बड़े चम्मच पानी और ऐड किया था, पर आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें ऐड कीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल बारीक कटा हुआ एक छोटा सा प्याज, थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, सूखा नारियल ले लिया है दोस्तों मैंने कद्दूकस करके वो इसमें ऐड किया है। एक छोटा चम्मच हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स का डालेंगे। उसके साथ ही हमने यहाँ पर डाला है नमक स्वाद अनुसार और काली मिर्च का पाउडर। अगर आप बच्चों के लिए इस नाश्ते को बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर दीजिए, बाकी सभी चीज़ों को रहने दीजिए। और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर हम इसमें ज़रूर डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए। एक और चीज़, अगर आपके बच्चे शिमला मिर्च पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, सिर्फ प्याज ऐड कीजिए, फ्लेवर काफ़ी अच्छा ही आएगा।
ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिश्रण में हमारे मिक्स हो चुकी है और मिश्रण देखिए हमारा कितना बढ़िया और स्मूथ सा बनकर रेडी हुआ है। अब इसके फ्लेवर को थोड़ा सा और बढ़ाएँगे और इसमें हम एक ज़रूरी तड़का लगाएँगे। तो मैंने एक बड़ा चम्मच तेल ले लिया था, उसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच जीरा और करी पत्ते को काट कर मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में रेडी कर लिया था और साथ ही आधा कटोरी हमने यहाँ पर मूंगफली के दाने ले लिए हैं। मूंगफली के दानों को लो टू मीडियम फ्लेम पर बढ़िया सा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक हम यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं। हमारा जो ये तड़का है ना, इस नाश्ते की जान है, इसके फ्लेवर को बहुत बढ़ा देगा तो ये डेफिनेटली आपको ऐड करना ही है। अब जब आप देखें कि हमारी मूंगफली का रंग बढ़िया सुनहरा हो चुका है तो अब इस तड़के को हम उस मिश्रण के ऊपर डाल देंगे और इसे एक बहुत अच्छा सा मिक्स दे देंगे। तो दोस्तों बस हमारा जो ये मिश्रण है ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो ये नाश्ते का जो बेस है ना वो बन चुका है। अब इस नाश्ते में क्रंचीनेस लाने के लिए मैंने यहाँ पर कच्चे आलू ले लिए थे, उनको कद्दूकस करके एक बार धोकर हमने यहाँ पर बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। मतलब इस आलू में नमी नहीं है। जब आप आलू को कद्दूकस करें उसके बाद आपको धोना ज़रूरी है और फिर सारा एक्स्ट्रा पानी आप निकाल दीजिए। अब हमने यहाँ पर एक तवा ले लिया है। तवे पे हम डालेंगे एक से डेढ़ बड़ा चम्मच तेल और जो हमने मिश्रण बनाकर रेडी किया था, अब वो मिश्रण इस तरह से एक एक बड़ा चम्मच भरकर हम तवे पर फैला देंगे। फ़िलहाल आप स्टार्टिंग में सिर्फ मिश्रण ऐड कीजिए, उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा चम्मच को प्रेस करते हुए इसको थोड़ा नाश्ते को फ्लैट कर लेंगे। बस हमें बहुत ज़्यादा इसको शेप देने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा आप इसे फ्लैट कर लीजिए तो इसकी शेप जो है थोड़ी सेट हो जाएगी। इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, एक बड़ा चम्मच के करीब ही हम इसमें मिश्रण डालेंगे और उसे चपटा करेंगे ताकि इसमें थिकनेस ना आए, बैलेंस रहे। अब ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सारे नाश्ते को फैला दिया है। अब नीचे साइड से तो ये सिक रहा है बट ऊपर साइड से ये कच्चा ही है, तो इसी स्टेज पर जो हमने आलू के लच्छे बनाए हैं ना वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। आप देख सकते हैं ये नाश्ता जो दोस्तों है ना बहुत ही आसान है इसे बनाना, बट इसका जो टेस्ट है ना ऐसे लगेगा कि कमाल है, लाइक कोई विश्वास नहीं करेगा कि आपने इसे बचे हुए चावल से बनाया है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रख दिया, कवर करके पहले एक साइड से हम इसे कुक कर लेंगे। आप देख सकते हैं आलू का कलर भी चेंज हो चुका है स्टीम होने की वजह से। अब हम इसे फिर से टर्न कर लेते हैं और अब बस यहाँ पर आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही अलटते पलटते हुए दोनों साइड से बढ़िया सा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसे फ्राई कर लीजिए। वैसे तो दोस्तों हमने एक से डेढ़ बड़ा चम्मच तेल इसमें डाला था, उसमें ये नाश्ता बहुत अच्छे से पक जाएगा। बट अगर आप फिर भी बहुत अच्छा खस्ता रिजल्ट चाहते हैं तो आधा छोटा चम्मच तेल आप इसमें और डाल सकते हैं। लाइक जितना क्रिस्पी आप चाहते हो थोड़ा थोड़ा बीच बीच में ऑयल की ब्रशिंग कर लें, वैसे ज़रूरत नहीं है। दोनों साइड से अलटते पलटते हुए इस नाश्ते को पकाइए। दोस्तों दोनों साइड से ये सिक जाएगा। साथ ही आप देख रहे हैं जो हमारे आलू के लच्छे हैं ना वो कितने अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं। नीचे साइड से भी ये नाश्ता कितना बढ़िया क्रिस्पी हो गया है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है बाहर से एकदम क्रिस्पी और क्रंची, अंदर से एकदम सॉफ्ट और मसालेदार। तो एक बार आप बचे हुए चावल की इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएँ। अब आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ या नारियल की चटनी के साथ सर्व करें, ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी। तो मैं यहाँ पर आपको इसको तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं आलू के लच्छे कितने अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं नीचे और बैक साइड से भी ये बहुत अच्छा क्रिस्पी हो चुका है नाश्ता। अंदर से एकदम सॉफ्ट है। चाहें तो लास्ट में थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं और इस रेसिपी को आप पक्का ट्राई कीजिएगा। अब मैं आपके साथ मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।